हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों आज हम लेके आए हैं suit ki cutting. ये 36 इंच suit ki cutting है। 36 इंच वाले जो साइज के suit होते हैं उनकी कटिंग है दोस्तों। तो इसकी लंबाई दोस्तों इस तरह से हम पहले तो बिछाएंगे कपड़े को, और यहाँ से ये बॉर्डर बना हुआ है इसका, इसे हाफ करेंगे इस तरह से, आधा आधा फोल्ड करेंगे। यहाँ से इस तरह से फोल्ड करने के बाद दोस्तों इसकी लंबाई देखेंगे कि कितनी आ रही है। हमें लंबाई लगभग उनतालीस इंच चाहिए थी, तो नापेंगे किस तरह से। देखिए दोस्तों, इसकी लंबाई लगभग उनतालीस इंच आ जाएगी बनने के बाद, तो ठीक है। उसके बाद दोस्तों इसके हम ऊपर से पहले तो बराबर करेंगे काट कर, यहाँ से हम बराबर कर देंगे काट के। और उसके बाद दोस्तों इसका तीरा रहेगा। देखिए दोस्तों ये छः इंच तैयार रहेगा, यानी कि बारह इंच इसका तीरा तैयार रहेगा। तो हमने साढ़े छः इंच पर निशान लगा लिया है। और इसका चेस्ट जो है वो छत्तीस इंच है, तो हमें उस हिसाब से नौ चौक छत्तीस इंच आता है बड्डा, तो उसमें से हम आठ इंच रखेंगे तैयार। तो छः इंच पर निशान लगाएंगे और दो इंच की लूजिंग की वजह से इसमें आठ इंच मुड्डे आ जाएंगे। तो यहाँ से हमने सीधा लकीर है, इसे मुड्डे का निशान हमने छः इंच पर लगाया है। उसके बाद इसमें हम ढाल देंगे इस तरह से। चेस्ट, चेस्ट जो रहेगा वो अठारह इंच रहेगा, तो हमने नौ इंच पर निशान लगा लिया है। और यहाँ से तेरह इंच तक इसकी चाक रहेंगी, तो हमने चाक का निशान इस तरह से लगा लिया है। और बीच में दोस्तों रहेगा पंद्रह इंच, तो हमने पंद्रह इंच के हिसाब से निशान लगा लिया है साढ़े सात पर। और नीचे साढ़े सत्रह इंच रहेगा, तो पौने नौ इंच पर निशान लगाया है। और नीचे घेर जो रहेगा अठारह इंच, तो हमने नौ इंच पर निशान लगा लिया है। और इस तरह से हमने इसे सीधा किया है लकीर कर, ये हमने निशान लगा लिए हैं सीधे। उसके बाद यहाँ पर हमने राउंड दिया है दोस्तों। और ये दोस्तों सवा इंच तक निशान लगा सकते हैं इस तरह का राउंड वाला। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम इस तरह से ढाल देंगे इसमें। और यहाँ पर हमें दोस्तों लगभग डेढ़ इंच बढ़ाकर काटना है, जो हमें दबाव के लिए छोड़ना है, ताकि हम आगे चल के ढीला या टाइट कर सकें। और यहाँ पर हमने अठारह इंच चेस्ट पर लिख लिया, पंद्रह इंच बीच में रहेगा और नीचे हिप पर रहेगा सत्रह इंच। उसके बाद दोस्तों इसकी हम कटिंग कर देंगे। इस तरह से कटिंग कर लेंगे दोस्तों।
इस तरह से हमने कटिंग कर ली है दोस्तों। उसके बाद इसमें जो हमने निशान लगाए हैं उस हिसाब से कुटके लगाएंगे। यहाँ पर एक कुटका लगेगा दोस्तों और दूसरा कुटका हमारा यहाँ पर लगेगा इस तरह से। और अब हम बैक साइड को कटिंग करेंगे। और इसमें दोस्तों बैक साइड पर जो गला रहेगा पीछे वो ढाई इंच रहेगा, जो रेडीमेड में आता है कुर्ती वाला, इसलिए इसका तीरा जो रखा था बारह इंच तैयार आएगा, तेरह इंच पर कटिंग की है। और इस तरह से बिछाएंगे बैक साइड को। यहाँ पर हम नाखून लगा देंगे ताकि अच्छा बैठ जाए। और उसके ऊपर से हम इस तरह से रखेंगे। यहाँ पर बिल्कुल बराबर रखना है। और बराबर रखने के बाद दोस्तों इसमें हम खलाई देते हुए कटिंग करेंगे, मतलब खलाई जो हमने सामने वाले पल्ले में दी है उसे छोड़कर इसकी कटिंग होगी। तो यहाँ से हम डायरेक्टली कटिंग करेंगे, इतना छोड़ते जाएंगे लगभग आधा इंच इस तरह से, और फिर इसके बराबर से कटिंग कर देंगे। इस तरह से हमने बैक साइड को भी कटिंग कर ली है और कुटके भी उठाएंगे साथ में यहाँ से। उसके बाद दोस्तों इसे एक साइड से रख लेंगे। यहाँ पर लिखेंगे दोस्तों ढाई इंच, ताकि हमें याद रहे कि ढाई इंच इसका गला रहेगा पीछे का। और उसके बाद दोस्तों इसकी कटिंग करेंगे आस्तीन की। और आस्तीन की लंबाई जो है वो कोनी तक रहेगी, यानी कि शॉर्ट वाली बनेंगे आस्तीन। आस्तीन की वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, हमने बना के डाल रखी है, तो आप वहां जाकर देख सकते हैं कि कितनी आस्तीन तैयार आई थी बनने के बाद। इस तरह से नाखून लगा लेंगे दोस्तों। उसके बाद यहाँ से हम राउंड देंगे इसमें, और राउंड दोस्तों रहता है दो इंच तक, तो हमने वीडियो भी बना रखी है, तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। राउंड निकालने वाली आस्तीन की कटिंग की वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, तो वहाँ जाकर देख सकते हैं। दो इंच तक इसका राउंड रहेगा, तो दो इंच हमने यहाँ पर निशान लगा लिया है। और इसका लंबाई जो आस्तीन की रहेगी वो दस, दस इंच तैयार रहेगी। तो यहाँ हमने आधा इंच बढ़ाकर काटा है। उसके बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा था उसे हमने कट कर दिया है। उसके बाद इसकी मोरी दोस्तों रहेंगी दस इंच तक, तो हमने डायरेक्टली कटिंग कर ली है। जब बनाएंगे तो हम नाप लेंगे इसकी। और यहाँ से हमने आधा इंच लगभग खलाई दी है और ये आस्तीन की कटिंग हो गई दोस्तों। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाय दोस्तों, फिर मिलेंगे अगली वीडियो के साथ।